शरिष्का पैलेस करन नर्जुन मूवी में ठाकूर दुरजन सिंग की हवेली वहा करता है इस स्तान पर समसेश वो खड़ा होता है पतलों को फोर देता है वह नार सिंग उस इस स्तान पर खड़ा होता है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल पर आज हम खड़े हैं सरिस्का बहरान चेत्र में आज हम आपको दिखाने वाले हैं करान अरजुन मूवी में दर्शाएगे सीन अभी मैं जिस स्थान पर खड़ा हूँ मेरे पीछे इस्तित है सरिस्का पैलेस यह जो पैलेस है करान अरजुन मूवी में ठाकूर दुर्जन सिंग की हवेली हुआ करता था इस स्थान पर ठाकूर दुर्जन सिंग ने अपने जो दो साले थे समसेव सिंग और नहार सिंग उन दोनों का अफमानी किया था और वो इस इस्तान से अफमानी तो करके गए थे एक किल्ले पर जिसका नाम है कुशालगड का किल्ला तो दोस्तों आज हम करना अरजुन मुवी में दर्साया गया वो किल्ला आपको दिखाने जा रहे हैं तो बने रहे हैं आप हमारे इस चैनल पर और सब्सक्राइब करना ना भूले चलिए दोस्तों मैं लेकर करके चलता हूं आपको उस कुशालगड के किल्ले की ओवर दोस्तों अभी आपने देखा कि यह है जो किल्ला है किस प्रकार से जंगल से गिरा हुआ है पेड़ पुदो से एक ही मात रास्ता है जिससे चड़कर के अभी हम आए हैं अभी हम पहुंच चुके हैं इस दूर्ग है यह जो किल्ला है इसके मुख्य द्वार के बिलकुन पर पहुंचते ही सामने तीन बरामदा नुमा हमको दिखाए दे रहे हैं यह जो बरामदा नुमा कक्ष है यह ऐसा लगता है कि उस समय द्वार पालों के लिए बनाए गए थे वर्तमान में यहां के जो इस्ताने लोग हैं उनके द्वार अपने नीजी पस्वों के चारा के काम में लिए जाने लगे हैं बिना रख रखाओ की वज़े से इनकी स्तती इस प्रकार से हमको दिखाए दे रही है अब हम पहुंचते हैं इसके मुख्य द्वार की और देखते हैं कैसा दर्श्य है हालांकि इस पहाड़ी पर चारु तरफ से यह जो अरुस्ता के पोदे ल किशल दरवाजा लगा हुआ है यहां से लोगे का गेट अभी समय है अठालिया गया है देखेए दोस्तों चार तरफ के वल अरुस्ता के जो पेड़ है वह हमें दिखाए दे रहे हैं यह जो दुर्ग है एक तरीके से बिल्कूल ऐसे जिसको कह सकते हैं जंगली टाइप में यहां पेड़ पोदों की वज़े से बड़ा जानुवरू का भी खत्रा रहता है जंगली जो चोटे जानुवर है रहें किले के मद्ध्य में पूंच चुके हैं सर्वा परतम किल्य का यह दूआ है यहीं पर करान अरुजुन की जो सूटिंग हुई थी इन ही दोनों कक्षों पर नाहार सिंग और समसेर सिंग खड़े वो करके और वह जो फिलम का दर्सय है वो पर दर्साया जाता है थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं जैसा कि सामाने ते हर दुर्ग में हमको देखने को मिलता है कि दुर्ग के मद्धे में एक टाका बना हुआ होता है जल वेवस्ता के लिए पानी का कुंड़ होता है इस दुर्ग में भी छोटा का बना हुआ है यहां पानी की वेवस्ता के लिए इस प्रकागा टाका बनाया गया था कि यह जो किल्ला है अंग्रेजी शाषन के शमय हैं यहां के लोगों का कहना है कि अंग्रेजों की जेल वाकर्पिती जहां के दियों को बंदी बनाया जाता था इसा ही एक दर्सट्राद को मिल रहा है कि इस परकार से नीचे छोटी-छोटी यह कक्ष बने विये हैं ऐसा लग रहा है कि जेल के चोटी-छोटे चोटी-चोटी हों केडियों को बंद करने के लिए अंग्रेजों ने इश्व दुरूग का उप्यों किया था चले दोस्तों अब हम चलते हैं इस किल्ले के उस पॉइंट पर जहां पर करान आरजन मोवी में दिखाया गया था कि ठाकुर दुजन सिंग ने जब अपने शालों को थपड मार दिया था उसके बाद आकर के वो इस किल्ले पर बातचीत करते हैं वो फिल्म का दर्शे जिस इस्तान पर दर्शाया गया था उस इस्तान के और मैं आपको ले करके चलता हूं पहुंचुका हूं इन सड्डियों को चड़कर के उस दिवार पर जो बनी हुई है आशिका इस किल्ले की जो रक्षण दिवार है उसके सारे-सारे लगबग धाई-व्ठ चोडि दिवार है और देखें इस जो रक्षा-दिवार है इसवर चोटे चोटे ब्लोक्स बने विए हैं यह जो ब्लोक्स हैं यह सत्रू पर गोलिया दागने की काम में आते थे साथ में नीचे जो झोटे ब्लोक्स बने हैं बने ब्लोक्स अटाता को इनके बाद वह सत्रो को देख करunde आ, दागने का कारे कोंसा था तो यह जो दिवार है यह लगबग दो फिट मोटाई में बनीवी है जिससे सत्रों के आकर्मन के समय रक्षा की जा सके सत्रों इसको डाकर के अंदर प्रवेश ना कर सके इसलिए इतनी मोटी दिवारे उस समय राजा माराजव के दौरा बनाई जाती थी हालांकि यह किल्ला त मुशालगर का यह जो किल्ला है हालांकि इतना बड़ा किल्ला नहीं है लेकिन प्रसाशनिक दस्टी से अंग्रेजु के लिए बड़ा मेहतुपून हुआ करता था यह किल्ला अभी दोस्तों हम किल्ले की जो मुख्य जो छत है उसको पहुंच चुके हैं यहां पर यह जो ल जोहेका जाल हुआ करता था जैसा कि अपनी छतों भी पाया जाता है लेकिन पता नहीं किन लोगों के दुवारा उसको खा लिया गया अब केवल मात्र यह जो छज्जा है यही यहां पर बचा हुआ है अब हम पहुंच चुके हैं यह जो किला है इसके बिल्कूल अंदर प्रवेश करने वाले हैं देखते हैं यहां का कैसा दर्षे है अंदर पहुंचते ही हमें दिखाये देरा है कि एक बिदिंग के रूप में इसको बनाया गया है सामने एक अच्छा होल यहां बनाुआ कि लिए देखने के बाद दोस्तों लगता है कि ये साइब किचन आखे ऐसी लगता ह而且 हवा करता होगा जाए छनामना बनाने काफ़िया जाता था में दोस्तों और चलते हैं अन्न्य कक्ष गीत रप इसकुन लेकर करके चलता हूं इसकुन में देखे कि दोस्तों ऐसा लगता है कि यह रहने के लिए एक कख्ष वा करता था आधुनिक जो गाटर हैं जो अभी बहुनों को बनाने में काम आती एसी मोटी गाटर जिसमें काम लिगए है इसके अंदर भी दोस्तों जैसे जोइंट जो कमरें होते हैं आजकल जो जो जिसको कहते हैं जो कमरे बने होते हैं ऐसा लगता है कि इसमें भी छोटा कमरा साथ में इसना नाधी के लिए बड़ा इसी कख्ष में लगा हुआ एक कख्ष देखने को मिल रहा है ऐसा लगता है अंग्रेज अधिकारी यहां रुपते थे तो अपने काम में लिया करते थे इसे के बाहर जरू कोबारे शते बनती थी लखड़ी का अभ्यायां जाता था ओ छती न अधिकर मिल रहा है कितना सुन्दर लखड़ी से बनाई गई जोแต kis कि मजबूत जाता ही और यहां से निहरा जाता होगा साय्ट सारीष्प का अभ्यारण का यह है फिसट्र को से देखा जाता होगा इस डूसरे कक्ष की और चलते हैं यह कक्ष हमने आपको दिखाया है विशाल कक्ष है रहने की अच्छी उत्तम वेवस्ता है आदुनिक समय में जैसा मकान बनाए जाता है उस्परकार की जोईंट में कीच़ा की वेवस्ता इस रूम में थी चलते हैं दूसरे कख्ष में ऐसा ही वही दोस्तों ये लेट बात हुआ करते थी किस प्रकार से इसमें भी ये जो हैं लगाई गई थी और कितना सुन्दर इसको बनाया गया था चलिए दोस्तों और देखते हैं इस किले में क्या किती दोस्तों देखें यहां बिजली भी लगी भी थी बिजली के लिए मिटर का य यहां वो चीजे उखार ली गई है यहां के दरवाजे भी उखार लिए गए हैं आप दोस्तों आगे बढ़ते हैं और वीडियो पर आप बने रही हैं आपको सीन भी मैं बहुत जल्दी दिखाने वाला हूं जहां पर नाहार सिंग और समसेर सिंग ने आकर कि बातचीत करी थी उससे पहले हम देखते हैं लखडी के एक बहुत अच्छी छट इस किल्ले में बनी वी है कितनी सुन्दर ये छट दिखाए दे रही है आज भी अपनी अच्छी स्थती में ये छट है यहां पर लखडी का अत्यदिक उप्योग इस की छटों को बनाने के लिए किया गया था यह साइद ऐसा लगता है कि ब्रामदा किल्ले का जो बहारी इस्तान होता था वैसा यह एक इस्तान है और दोस्तों इसके बहार निकलते ही यहां से साइद निहारा जाता था इस परी छेतर को जहां पर बना हुआ है शुंदर एक दरवाजा तीन दरवाजे हैं जो सुंदर ढूल नहीं में मिलते हैं साइड यहां पर उस समय जो द्वार लगे और इपना सुन्दर वहां कि मैं या कि शिठी को देखके बना हुइ है और इसी पर्ज के सामने से निहारिये अरावली परवतमाला के इन पहाडों को शरिस्ता व्यर्ण शेत्र के इन बहुती सुन्दर मनोहरक पहाडियों को देखे कैसा चारों तरफ अरावली की ये परवत मालाए फैली हुई है और इनके मद्धे में इस्तित है यह कुशालगर का दुर्ग मैं आपको लेकर के चलता हूँ उस पॉइंट की तरफ जिसका आपको बेश सब्री से इंतजार है करान अरजुन मुवी का वह सीन दिलाओंगा आपको याद चलता हूँ मैं उस छत पर जहां पर नहार सिंग और समसे सिंग ठाकुर दुजन सिंग की हवेली से आकर के और इस स् इस इडिया हैं जिन से चड़ा जाता है उस छत पर जहां पर खड़ा हुआ था नहार सिंग आये दोस्तों मैं कोशिस करूँगा कि आपको वैसा ही एक सीन यहां दिखाने का परियास करूँगा चले दोस्तों दिखाते हैं आपको करन अरजुन मुवी का वह सीन जब ठाकु समसेर नहार सिंग को अपमानित कर दिया था तब दोनों यहां आते हैं इसी स्तान पर समसेर जो है वो खड़ा होता है और अपनी बोतल को फोड़ देता है बाद में वह नहार सिंग उस स्तान पर खड़ा होता है वहां उससे बातचित है करता रहता है दोस्तों इस स्तान पर से दिखाया जाता है जो अभी हम को देखने को मिल रहा है तो आपको दिखाते हैं मुवी का वेद दूसरा सीन है जिसमें जो नाहर सिंग है वह इस चत पर आकर के इस स्तान पर इस स्टति में खड़ा होता है हात में उसके बोतल होती है और वहां उस चत्वे जो संसेर सिंग होता है उसे बात्चित कर रहा होता है साथ में ही इस चत्वे टहलता रहता है और पीछे का दर्से भी जो है उस मुवी में यह जो पहाड है वो उसमें दर्साया गया है तो जो नाहर सिंग है वह इस चत्वे इस प्रकार से टहलता हुआ आग को देखने को मिल राए दोस्तों, इस पहार को उस फिलम में मुखे रूफ से दिखाया गया था जब समसर् सिंग और नाहर सिंग इस च्छत पर बाते करते रहते हैं करण पगड़ने की बात करते हैं यह between खुसालगड का किल्हा है ऐसां बताते हैं कि यो केए है कि राजा जैसिंग के दुवारा लोगा सासकता उस्के दुवारा बना गया था यह किस्तान है १हा साइद द्वज लगता था और दोस्तों यह जो छहतर है सर्मिस्का वहां पर एक बुर्ज बना हुआ है वहां पर निग्रहनी रखने के लिए और द्वज के लिए एक इस्तान पर बनाए गए हैं इसमें बंदूख से उसका सामना की आजा सके गरम तेल डानने के लिए भी लंबे उसमें छोटे चिद्र बनाए गए हैं यह जो प्राना है ऐसा माना जाता है बाद में अंग्रेजों ने इस किल्ले को पनी श्रक्षय दर्श्टी से लेकर के कांतिकारियों को जेल में बंदी बनाने के लिए उप्योंग में लिया था कूँकि यह जो छेतर है, सरिस्का अभ्यारन छेतर कहलाता है, यह निर्जन छेतर होता था उस समय में, जब यहाँ केवल चारों तरफ अरावली की पहाड़िया ही देखने को मिलती थी, क्योंकि यहाँ उस समय जहन का जो विवस्ता थी, लोग यहाँ कम मात्रा में रहते थे, जिससे यहां जंगली जानुरों का जो भै है वो हमेशा रहता था और साथ में यह जिस पहाड़ी पे बना हुआ है यह पहाड़ी जो है चारो तरफ से जंगल से गिरी होती थी तो केदियों के लिए सबसे अच्छी जगह इसको अंग्रेजों ने माना और इसे अपना जो जेल खाना है वह अंग्रेजों ने अपने सासन के समय में बनाया था और यहां ऑग्रेजों ने ही रहने के लिए कुछ अपने अधिखाड़ियों के लिए अच्छी स्कूश्टित विवस्ता करी ती जो मैंने नीचे आपको दिखाया था जैसे आधुनिक रूप में बने विए क और जो लेट बात है वो भी बनी वी थी लेकिन दोस्तों अंग्रेजों के शासन के बार भारत के आजाद होने के बार इस किल्ले की साल समान नहीं हो पाई और यह किल्ला अब जीरन सीर्ण अवस्ता में दिखाई दे रहा है जहां अत्यदिक मात्रा में गंद किल्ले में हो किल्ले में नहीं है जिनसे जेन है किल्ला होने की विजयें से जाडिया जो है अत्टिक मात्रा में इसमें हञाद जुपकी हैं जिसकी वायां ज real जानवर है उनका भै हमेशा बना रहता है आज हमने आपको करण आरजुन मुवी में दर्साया गया यह किल्ला कुशालगड़ का किल्ला दिखाया है करण आरजुन मुवी से सम्मधित अनेक इस्तान देखने के लिए भी साथ में ही इस सरिष्का अभ्यारण छेत्र के अन्य किस्तानों को देखने के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर के अन्य वीडियो देख सकते हैं अन्य जो वीडियो हैं उनको देख सकते हैं दोस्तों बने रहिए आगे के लिए हमारे इस यूटूब चैनल है इसको सब्सक्राइब करना और लाइब करना ना बुले